Okay so hello everyone, इस वीडियो में हम जानेंगे Analytical Method के बारे में। इसके पिछले वाले वीडियो में हम जाने थे क्या ना ग्राफिकल मेथड के बारे में, तो इस वीडियो में हम जानेंगे Analytical Method क्या है, इससे कैसे यूज करते हैं, इससे रिजल्टेंट हमें कैसे निकलता है, कैसे फाइंड करते हैं, और ये मेथड हमारा प्रॉब्लम सॉल्विंग में कैसे यूज किया जाता है, उसके पूरे डिटेल्स हम इस वीडियो में जानेंगे। और अगर आपने हमारा पिछला वाला वीडियो नहीं देखा जिससे मैंने ग्राफिकल मेथड के बारे में बताया था, तो मेक श्योर आप वो वीडियो भी देख लीजिए, क्योंकि ग्राफिकल मेथड और Analytical Method दोनों ही मेथड रिजल्टेंट को फाइंड करने के लिए यूज़ किया जाता है। और ओके, अगर आपको ये PPT और हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो आप पिन कमेंट सेक्शन से भी डाउनलोड कर सकते हैं। सो, चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट यहाँ पे लिखा है क्या ना, methods for the Resultant Force। जो Resultant Force निकालने के लिए जो जो भी मेथड यूज़ किए जाते हैं वो सब मैंने यहाँ पे लिख लिया है। दो प्रकार के बेसिकली मेथड होते हैं, एक होता है ग्राफिकल मेथड, दूसरा होता है Analytical Method. जो ग्राफिकल मेथड होता है उसमें हमें क्या ना मतलब ड्राइंग करके ग्राफ करके हमें रिजल्टेंट निकालना पड़ता है, जो कि हमारा ज़्यादा यूज़ भी नहीं होता। बट Analytical Method जो है उसमें हम प्रॉब्लम सॉल्विंग करना पड़ता है, फार्मूला को यूज़ करके रिजल्टेंट निकालना पड़ता है, और यही मेथड जो होता है हमारा एग्जाम में आता है Analytical Method का। और ग्राफिकल मेथड में तीन मेथड्स होते हैं, एक parallelogram law of forces, triangle law of forces, polygon law of forces. और तीनों मेथड के बारे में मैंने मेरे पिछले वीडियो में बताया है। इस वीडियो में हम जानेंगे Cosine Law Method जो कि Analytical Method का है, और इसके अगले वीडियो में हम जानेंगे मेथड ऑफ resolution के बारे में। Cosine लॉ जो मेथड होता है वो दो फोर्सेस के लिए अप्लाई होता है, और जो मेथड ऑफ resolution होता है वो सेवरल फोर्सेस, मतलब Cosine Law से हम दो फोर्सेस का रिजल्टेंट निकाल सकते हैं, बट मेथड ऑफ resolution से सेवरल नंबर ऑफ फोर्सेस का रिजल्टेंट निकाल सकते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं Cosine Law Method के बारे में कि Cosine Law Method क्या है और कैसे ये अप्लाई होता है। वेट, तो फर्स्ट हमें देख लीजिए क्या लिखा है यहाँ पे ना। Here F1 and F2 are given forces, बताया था ना, मतलब अप्लाई टू फोर्सेस पर ही अप्लाई होता है Cosine Law Method। तो मान लीजिए यहाँ पे दो फोर्सेस है, ये एक है F1 और ये एक है F2, ये क्या है ना दो फोर्सेस है। ओके, F1 and F2 दो फोर्सेस है। फॉर फाइंडिंग रिजल्टेंट, इनका जो रिजल्टेंट मैंने पिछले वाले वीडियो में बताया था पैरेललोग्राम लॉ फोर्सेस में क्या है, मतलब एक पैरेललोग्राम हमको मतलब माइंड में लेना पड़ेगा कि ये जो दो फोर्सेस है F1 F2, ये पैरेललोग्राम का एडजेसेंट साइड है। तो यहाँ पे बस मान लीजिए कि F1, F1 और F2 जो है ये इस पैरेललोग्राम का दो एडजेसेंट साइड है। और जो पैरेललोग्राम लॉ फोर्स में हम पढ़े थे कि जो एडजेसेंट साइड होगा उसका हम क्या डायगोनल, जो डायगोनल होगा उसी को हम रिजल्टेंट लेंगे। यहाँ पे भी अगर ये एक पैरेललोग्राम है तो इसका डायगोनल है ये, तो ये बन जाएगा हमारा रिजल्टेंट। ये तो पा, पा गए कि हम रिजल्टेंट निकाल दिए, पर हमको क्या चाहिए, इसका एक वैल्यू, पर्टिकुलर रिजल्टेंट का वैल्यू चाहिए, और उस वैल्यू को हम क्या कैसे ना Cosine Law Method में निकाल सकते हैं। ओके, तो मान लीजिए then find the resultant as the diagonal हो गया। फिर क्या है ना, theta is the angle between F one and F two. जो माने थे ना कि जो फिगर है, मतलब इस फिगर में एफ वन और एफ टू जो दो फोर्सेस है, इन दोनों के बीच का एंगल क्या है, ये थीटा। ओके, थीटा जो है ये दोनों के बीच का, यहाँ पे थीटा जो है ये एंगल है एफ वन और एफ टू के बीच में, मान लीजिए एफ वन एफ टू के बीच एंगल है थीटा। फिर क्या है ना, जो हमें रिजल्टेंट मिल गया, ये जो आर है ना, ये आर हमारा रिजल्टेंट मिल गया, तो आर क्या करता है, एफ वन और एफ टू को बीच में से दो भाग में डिवाइड कर देता है। दो भाग में जो डिवाइड करेगा तो दोनों का अलग अलग एंगल आएगा। तो क्या कह रहा है, जो आर है वो एफ वन के साथ अल्फा एंगल कर रहा है और जो ये आर है एफ टू के साथ बीटा एंगल कर रहा है। ओके, तो पहले क्या था, पहले एफ वन और एफ टू दोनों का एंगल था थीटा, फिर आर आके, आर बी आर रिजल्टेंट आके ये दोनों को डिवाइड कर दिया दो एंगल में, एक हो गया अल्फा और एक हो गया beta. Okay, I hope you all understand. यहाँ पे, यहाँ पे भी क्लियरली मेंशन है कि alpha with angle between F one and R and beta with angle between F two and R. Okay, so next में चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में क्या है, हमारा फॉर्मूला है कि रिजल्टेंट का जो आर है उसका फॉर्मूला वैल्यू कैसे निकालते हैं। फर्स्ट क्या है फॉर्मूला ना, R is equal to F one square plus F two square plus और minus two F one into F two cos theta का रूट ओवर है। क्या है ना, R is equal to resultant क्या है ना, root over of F one, ये जो एफ वन है इसका भी एक मैग्नीट्यूड दिया होगा, प्रॉब्लम में मैग्नीट्यूड दिया होगा, एफ टू का मैग्नीट्यूड दिया होगा, हमें रिजल्टेंट निकालना पड़ेगा। और यहाँ पे एंगल भी दे दिया होगा, मतलब थीटा भी दे दिया होगा। तो एफ आर कैसे निकलेगा ना, एफ वन का जो मैग्नीट्यूड होगा उसका स्क्वायर प्लस एफ टू का, जो एफ टू का मैग्नीट्यूड होगा उसका स्क्वायर, फिर प्लस और माइनस, ये कि बताऊंगा प्लस और माइनस क्या है, two into F one into F two cos theta. ये जो थीटा एंगल दिया होगा ना एफ वन और एफ टू के बीच का एंगल दिया होगा, तो टू इंटू एफ वन का वैल्यू इंटू एफ टू का वैल्यू इंटू कॉस थीटा का होल रूट ओवर होगा। ओके, होल रूट ओवर होगा। फिर आ गया क्या ना, टैन अल्फा। टैन अल्फा मतलब अल्फा भी है ना, मतलब ये जो एफ वन और आर के बीच का एंगल अल्फा है और एफ टू और आर के बीच का एंगल बीटा है। तो प्रॉब्लम में भी, प्रॉब्लम में ये भी पूछ सकते हैं कि फाइंड अल्फा और बीटा भी पूछ सकते हैं। तो वो कैसे फाइंड करेंगे ना, tan alpha is equal to F two into sine theta, F two, F two into sine into theta, sine theta, जो थीटा का वैल्यू जो होगा साइन थीटा। फिर क्या है ना, divided by F one plus और minus F two into cos theta, divided by क्या हो गया ना, F one, F one plus और minus F two into cos theta, theta का वैल्यू जो भी होगा, या प्लस और माइनस बताऊंगा क्या होगा। फिर आ गया क्या ना, टैन बीटा, टैन बीटा फिर क्या हो गया ना, F one sine theta divided by F two plus और minus F one cos theta. बस याद रखना पड़ेगा आपको ये क्या है, बताऊंगा मैं यहाँ पे कि जो प्लस और माइनस क्या होता है।
यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा है प्लस और माइनस क्या है ना, प्लस साइन कब होगा, plus sign is used when both F1 and F2 are like nature, mean same direction. Okay, बताता हूँ, यहाँ पे नीचे भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो लिखा है सेम डायरेक्शन जो होता है तब प्लस होता है। सेम डायरेक्शन मतलब आ, ये देखिए सेम डायरेक्शन मतलब ये हो गया एक, एक फोर्स आ गया, ये अलग एक फोर्स आ गया, ये दोनों का डायरेक्शन सेम है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हाँ दोनों का डायरेक्शन सेम है क्योंकि ये जो एरो है, यहाँ पे जो एरो मार्क है ना ऊपर की तरफ, ये जो एरो मार्क है वो दोनों का एरो मार्क, दोनों का एरो मार्क सेम ही तरफ मतलब आउटसाइड है, इसलिए इसे सेम डायरेक्शन कहते हैं। और अगर ऐसा होता है सेम, इसे सेम डायरेक्शन कहते हैं। फिर अगर एक वेक्टर ऐसा है, दूसरा वेक्टर ऐसा है, तो इसे भी सेम ही डायरेक्शन कहते हैं, क्योंकि ये दोनों का मतलब फॉर्म जो तीर जो एरो है वो अंदर की तरफ है। ये दोनों फिगर, दोनों फिगर में क्या है ना सेम डायरेक्शन है। क्यों? क्योंकि आइदर दोनों फोर्स इनवर्ड हो सकते हैं और या तो दोनों फोर्स आउटवर्ड हो सकते हैं। इसे कहते हैं सेम, मतलब सेम डायरेक्शन है तो प्लस साइन, यहाँ पे क्या होगा ना प्लस साइन यूज होगा। प्लस साइन यहाँ पे जो प्लस, प्लस और माइनस में से प्लस साइन, यहाँ पे प्लस माइनस प्लस साइन, ये सब में प्लस साइन यूज होगा जब सेम डायरेक्शन होंगे। फिर क्या है ना नेगेटिव साइन कब यूज होगा ना, नेगेटिव साइन के लिए दोनों का जो वेक्टर होता है दोनों का डायरेक्शन मतलब एक ही तरफ होना चाहिए। मतलब यहाँ पे ये और ये, ये दो फिगर है, ये दोनों मतलब डिफरेंट डायरेक्शन के हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो एरो मार्क है वो इस साइड आउटसाइड जा रहा है, तो यहाँ पे भी ये जो एरो मार्क है ये भी अंदर की तरफ मतलब इसके पीछे ही जा रहा है। ये जिस तरफ जा रहा है ये भी उस, उसी तरफ ही जा रहा है, तो इसीलिए इसे कहते हैं क्या है ना डिफरेंट डायरेक्शन। डिफरेंट डायरेक्शन ये फॉलो कर रहा है, ये, ये, ये जो वेक्टर है ये इस वेक्टर को फॉलो कर रहा है, तो इसीलिए इसे कहते हैं डिफरेंट डायरेक्शन। फिर और क्या हो सकता है डिफरेंट डायरेक्शन में, मतलब या तो ये फोर्स जा रहा है इधर, तो ये फोर्स जा रहा है इसके पीछे जा रहा है, तो ये फोर्स यहाँ जाएगा ना इसके पीछे जाएगा, तो इसे कहते हैं क्या ना डिफरेंट डायरेक्शन। ये डिफरेंट डायरेक्शन है, तो इस केस में हमारा क्या होगा ना नेगेटिव, नेगेटिव हमारा होगा, इस केस में नेगेटिव होगा, और पिछले वाले इस केस में हमारा पॉजिटिव होगा, इस केस में हमारा नेगेटिव होगा। ओके, कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बहुत ईजी है, बस फॉर्मूला याद रखना है और क्या कहाँ पे प्लस कहाँ पे माइनस होगा ये बस जान लेना है कि जहाँ पे भी सेम डायरेक्शन होगा वहाँ पे प्लस होगा और जहाँ पे डिफरेंट डायरेक्शन होगा माइनस होगा। सेम डायरेक्शन मतलब आइदर दोनों ही आउटवर्ड हो गए या फिर दोनों ही क्या हो गया ना आउटवर्ड हो गए या फिर दोनों ही इनवर्ड हो गए, ये हो गया क्या ना सेम डायरेक्शन। सेम डायरेक्शन ये है सेम डायरेक्शन, इसमें क्या है ना दोनों आउटवर्ड, आइदर दोनों आउटवर्ड या आइदर दोनों इनवर्ड होंगे। और जो डिफरेंट डायरेक्शन है, डिफरेंट डायरेक्शन में क्या है ना दोनों एक ही तरफ मूवमेंट कर रहे होंगे, मतलब एक के पीछे एक जा रहा होगा, ये जैसे जा रहा है आउटसाइड की तरफ, ये इसके, ये जो फोर्स है ये इसी के पीछे ही जा रहा है, इसके पीछे जा रहा है, तो ये हो गया क्या ना नेगेटिव, नेगेटिव में जाएगा।
ओके, तो नेक्स्ट स्लाइड में, नेक्स्ट स्लाइड में क्या है ना, अभी जो हम फॉर्मूला पढ़े थे यहाँ पे, ये जो फॉर्मूला पढ़े थे सभी में क्या है, थीटा है, थीटा है, थीटा क्या है, theta is the angle between F one and F two है। तो अभी क्या है ना, थीटा के बेस पर हमारा फॉर्मूला चेंज हो सकता है। क्यों, जब, जब क्या है ना, theta is equal to ninety degree होगा यहाँ पे, जब theta is equal to ninety degree मतलब एफ वन और एफ टू के बीच नाइन्टी डिग्री का एंगल होगा, राइट एंगल होगा। इस फिगर में, ये फर्स्ट वाले फिगर में, इस फिगर में देखिए क्या है ना, एफ वन क्या है, ये, ये मान लीजिए ये है हमारा एफ वन और ये है हमारा एफ टू और ये है आर, रिजल्टेंट है। तो एफ वन और एफ टू के बीच में ये जो एंगल है ये है नाइन्टी डिग्री का एंगल। तो जब भी theta is equal to ninety degree होगा तो आर का वैल्यू क्या होगा ना, root over of F one square plus F two square. क्यों? क्योंकि यहाँ पे फॉर्मूला, यहाँ पे फॉर्मूला में देखिए, फॉर्मूला में क्या लिखा है, F one square plus F two square plus और minus two F one into F two cos theta. तो क्या हो गया ना, कॉस थीटा का वैल्यू जो है नाइन्टी डिग्री है, तो यहाँ पे कॉस नाइन्टी, कॉस नाइन्टी क्या हो गया, जीरो हो गया, कॉस नाइन्टी जीरो हो गया, तो जीरो हो गया, तो ये जो ये यहाँ पे ये टोटल वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो बचेगा क्या ना, F one square plus F two square, तो हो गया। तो जब भी angle theta is equal to ninety degree होगा तो आर का फॉर्मूला क्या हो जाएगा ना, F one square plus F two square का रूट ओवर। ओके, फिर क्या आ गया ना सेकेंड फॉर्मूला में, जब थीटा का वैल्यू जीरो डिग्री, थीटा का वैल्यू जब जीरो डिग्री हो जाए, इस वाले फिगर में देखिए थीटा का वैल्यू जीरो डिग्री है। क्यों? क्योंकि एक फिगर, एक फोर्स, यहाँ पे एक फोर्स लग रहा है, उसके ऊपर अलग एक और फोर्स लग रहा है और दोनों का एंगल क्या है ना, जीरो डिग्री है। तो जब भी जीरो डिग्री होगा तो आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा ना, F one plus F two. बस याद रखिए, जब भी theta is equal to zero degree होगा तो वैल्यू हो जाएगा रिजल्टेंट का F one plus F two. फिर क्या आया, जब theta is equal to, theta is equal to one eighty degree होगा, यहाँ पे इस फिगर में theta is equal to one eighty degree है। कैसे, एक, एक फोर्स लग रहा है, एक फोर्स लग रहा है राइट साइड की तरफ, दूसरा फोर्स लग रहा है लेफ्ट साइड की तरफ, तो दोनों फोर्स का बीच का एंगल क्या हो गया ना, one eighty degree, one eighty degree हो गया। तो जब भी theta is equal to one eighty degree होगा तो आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, F one minus F two. Theta is equal to zero degree में आर होगा F, F one plus F two, theta is equal to one eighty में होगा R is equal to F one minus F two. फिर आ गया क्या ना, when F one is equal to F two is equal to P, मतलब एक फोर्स एफ वन है, ये एफ टू है, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम ही है, तो उसे मान लीजिए कि F one is equal to F two क्या हो गया, पी हो गया। मान लीजिए दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है तो इसलिए मान लीजिए दोनों का वैल्यू एक है, पी हो गया। तब रिजल्टेंट, जो रिजल्टेंट यहाँ पे निकलेगा, ये जो रिजल्टेंट निकलेगा तो रिजल्टेंट को कैसे फाइंड करेंगे, R is equal to two P cos theta by two.
Two P cos theta by two, मतलब टू इंटू एफ वन और एफ टू दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है, तो इन दोनों में से कोई एक into cos theta by two, cos theta जो है वो एफ वन और एफ टू बीच का एंगल है, डिवाइडेड बाई टू, मतलब इधर थीटा अगर सिक्सटी होगा तो कॉस थीटा बाई टू मतलब कॉस थर्टी, अगर फोर्टी होगा तो कॉस ट्वेंटी, ऐसा होगा। तो R is equal to two into P मतलब एफ वन और एफ टू में से कोई एक into cos theta by two, हो गया, बहुत ईजी है। और अगर आ, अल्फा चाहिए, अल्फा चाहिए तो alpha is equal to theta by two, जितना भी थीटा निकलेगा उसका थीटा डिवाइड बाई टू, तो अल्फा बीटा दोनों ही सेम हो जाएंगे, theta alpha is equal to beta is equal to theta by two. Okay, बहुत ही सिंपल है। आ, इस वीडियो में हम जाने कि अगर Analytical Method का Cosine Law Method के बारे में जाने, एक बार देख लीजिए Cosine Law Method के बारे में हम जाने। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे मेथड ऑफ resolution, मतलब मेथड ऑफ resolution के बारे में। ये जो मेथड ऑफ resolution है सेवरल फोर्सेस के लिए, अभी जो जाने वो सिर्फ दो फोर्सेस के लिए था, सेवरल फोर्सेस के लिए कैसे रिजल्ट निकलेंगे कैलकुलेशन के मदद से वो जानेंगे। सो, अगर आपको ये PPT और हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो पिन कमेंट सेक्शन से भी डाउनलोड कर सकते हैं। सो, मैं engineering mechanics का Playlist जो है वो दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से उसे विजिट कर सकते हैं। और नेक्स्ट के बाद जो हमारा मेथड ऑफ resolution के बाद नेक्स्ट वीडियो में हम प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे दोनों का। So make sure you subscribe and like my channel. Thank you.